नमस्कार दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ दोस्तों खुश होंगे, सुखी होंगे, संपन्न होंगे। तो चलिए दोस्तों, इसी उम्मीद के साथ हम शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले हम फिर से आपको एक बार जानकारी दे दें कि हमने ज्वाइन बटन शुरू कर दिया है। जिन्हें ये लगता है कि उन्हें अर्जेंट है बात करना ज़रूरी है, निःशुल्क सेवा वाले कॉल पर कॉल उठाया नहीं जा रहा है या आपका नंबर नहीं आ रहा है, तो ऐसे जो भी व्यूवर्स है, सब्सक्राइबर्स है, वे अपना ज्वाइन बटन शुरू कर सकते हैं। ज्वाइन बटन शुरू करने के साथ ही दोस्तों आपको एक नंबर दिया जाएगा, जिस नंबर पर आपसे आपकी मेरे से बहुत अच्छे से बातचीत हो जाएगी और जो भी सॉल्यूशन है वो आपको दिया जाएगा और वीडियो भी अपलोड की जाएगी जो सिर्फ मेंबर्स के लिए होगी, उन्हीं की जो प्रॉब्लम्स है उससे कनेक्टेड वीडियो आपको दी जाएगी। आज दोस्तों जो मैं जानकारी देने जा रही हूँ वो बहुत ही अच्छी है और हर व्यक्ति के लिए ज़रूरी है। हर इंसान दोस्तों चाहता है उसे धन मिले, धन मिले, क्योंकि धन के बिना, पैसों के बिना तो दोस्तों जीना असंभव है। कुछ लोग ऐसे मतलब इन चीज़ों में बिलीव करते हैं कि हाँ मेहनत करें और पैसा आए। कुछ एक लोग हैं जो बात करते हैं कि मैडम मेहनत करने से तो पैसा आता ही है, अचानक पैसा मिलना चाहिए, बिना मेहनत का पैसा मिलना चाहिए, सडनली अगर धन लाभ होता है तो बड़ा मज़ा आता है। नेचुरली अचानक कोई भी चीज़ मिले, अच्छी हो, जो आपकी इच्छा में कहीं पड़ी हो, तो मज़ा आता ही है। कभी-कभी दोस्तों आप इस चीज़ को भी नोटिस करना, आपने कहीं पैसे दे रखे हैं, पैसे वहाँ से नहीं आ रहे हैं, लेकिन सडनली कहीं और जगह से यदि आपके पास पैसे आते हैं तो आप उसे कुदरत का संकेत ही समझें कि पैसे आप तक पहुँच गए। क्योंकि ज़्यादातर ऐसा होता है दोस्तों कि आपने जहाँ पैसे दिए होते हैं आप वहाँ इस बात को बिल्कुल लगने नहीं देते हैं कि चलो वहाँ से तो जो आना था आ गया, लेकिन तूने जो लिया था वो दे। जबकि जब आपका पैसा जाता है, जब भी आपके घर से लक्ष्मी जाती है किसी न किसी बहाने से, तो जब सामने वाला व्यक्ति कहता है कि पैसे आपके मैंने तो नहीं लिए, इसने नहीं लिए, अब वो चले गए, तो आप सडनली कहेंगे कि अरे कहीं भी गए, मेरे तो पैसे चले गए। लेकिन जब आता है तब आप ऐसा नहीं कहते हैं कि चलो कोई बात नहीं, आपने नहीं दिए तो कोई बात नहीं, मेरे पास अचानक कहीं और से आ गया।
दोस्तों, ये जो ब्रह्मांड है, ये जो कुदरत है, आप इसका एक हिस्सा हो, हम सब इसका एक हिस्सा है। हर जीव, सजीव निर्जीव, सब इसका एक हिस्सा है। हर चीज़ एक दूसरे से जुड़ी हुई है, कनेक्टेड है। कोई चीज़ कभी कहीं से आती है, कोई चीज़ कभी कहीं से आती है। कुछ एक ऐसी बातें होती है दोस्तों जो हमारे समझ में आती है। आप कहीं दूर खड़े होकर के किसी जीव को अचानक बोलेंगे हट, और वो हट जाता है, भागता है, तो आपकी समझ में आता है कि हाँ, मेरे बोलने से ये असर हुई। कई एक ऐसी क्रियाएं होती हैं दोस्तों जो आपकी समझ में शुरुआत में नहीं आती हैं, तब तक नहीं आती हैं जब तक कि उसका रिजल्ट नहीं आता है। कितनी बार रिजल्ट आने के बाद भी आप उन क्रियाओं की गहराई को नहीं जान पाते, इसलिए प्रकृति के जो ये नियम हैं उसे दोस्तों आप नहीं पहचान पाते। ये उपाय मैं इसलिए, ये वीडियो मैंने इसीलिए बनाई है दोस्तों कि ये उपाय आप करें, हो सकता है आपका धन कहीं और फंसा हो, लेकिन इस क्रिया को करने से आपके पास पैसे आ जाएं, कहीं से नहीं तो कहीं से, ठीक है। तो दोस्तों आपको किसी भी दिन शाम के समय माता दुर्गा जी के सामने गुलाब का पुष्प चढ़ाना है। पहले आपको चढ़ा देना है, जैसे आप पूजा करते हैं वैसे आप चढ़ा दीजिए, रखिए, और उसमें से एक गुलाब उठा करके किसी डिश में, छोटे से किसी बर्तन में आप रखें और उसके ऊपर कपूर रख करके आप उसे जला दें, कपूर को जला दें, और फिर उस पुष्प को आप माता दुर्गा जी के सामने चढ़ाएं। शाम के समय आपको ये क्रिया करनी है और माता जी के सामने आपको प्रार्थना करनी है कि मुझे अचानक धन प्राप्त हो, सडनली मुझे कहीं ना कहीं से धन मिले, ठीक है। और दूसरा उपाय दोस्तों, आपको लेना है एक पान का पत्ता। पान के पत्ते के ऊपर आपको गुलाब की सात पंखुड़ियाँ रखनी है। क्या रखना है? गुलाब की सात पंखुड़ियाँ, पत्तियाँ गुलाब के फूल की, और एक बतासा आप रख दें। बतासा ना हो तो थोड़ा सा गुड़ आप रख दें माता दुर्गा जी के सामने, और आप उनसे प्रार्थना करें कि मुझे अचानक धन प्राप्ति हो। वैसे धन प्राप्ति के लिए दोस्तों, इसके पहले भी मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, अचानक धन प्राप्ति के लिए आपको झंडा लगाना था पीपल के पेड़ पर, उससे भी दोस्तों अचानक धन प्राप्ति होती है। और ये जो क्रिया है, ये क्रिया करने से भी दोस्तों आपको कहीं न कहीं से धन प्राप्त अवश्य ही होगा। एक बार करें, तीन बार करें, पांच बार करें, आपको सडनली धन की प्राप्ति होगी।
और कोई भी क्रिया दोस्तों जब आप करते हैं तो मैं फिर से बोल दूं दोस्तों, विश्वास के साथ करें। विश्वास के साथ करेंगे तो रिज़ल्ट बहुत जल्दी आ जाएगा और अच्छा रिज़ल्ट आएगा, पॉजिटिव आएगा। तो करें अवश्य दोस्तों। जो नए नए व्यूवर्स सब्सक्राइब, नए नए व्यूवर्स आ रहे हैं मेरे चैनल पर, मेरी वीडियो की पहले पहले बार विजिट ले रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब अवश्य ही करें। यदि आपको जानकारी अच्छी लगती है दोस्तों तो लाइक भी करें, शेयर करें। आपके द्वारा शेयर की गई जानकारी से दोस्तों पता नहीं कब कहाँ किसका भला हो जाए और आप पुण्य के भागी बन जाएं। तो करते रहें दोस्तों, खुश रहें। ये सब कुछ करने में कहीं कोई तकलीफ़ पड़ती है तो पूछे अवश्य। खुश रहें। जय श्री कृष्ण।